नमस्कार दोस्तों, आपका मेरे YouTube channel bhakti gyan tyohar में स्वागत है। आज मैं आपको bach baras की kahani सुनाने जा रही हूँ। अगर आपको ये कहानी पसंद आए तो कमेंट बॉक्स में बछ बारस माता की जय अवश्य लिखिए। साथ ही अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक जरूर कीजिए, जिससे हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। जन्माष्टमी के बाद भाद्रपद द्वादशी को बछ बारस का पर्व मनाया जाता है। बछ बारस के दिन विवाहित महिलाएं पुत्र प्राप्ति और पुत्र है तो उसकी मंगल कामना के लिए व्रत करती हैं। इस दिन व्रत रखने वाली स्त्री को गाय के बछड़े की पूजा करनी चाहिए। गाय का बछड़ा न मिले तो बछ बारस की पूजा के लिए मिट्टी का गाय का बछड़ा बनाकर भी पूजा की जाती है। अब सुनिए ये कहानी। एक बार की बात है, भादों का महीना था और बछ बारस का त्योहार था। तो वन में इंद्र की इंद्राणियां बछ बारस की पूजा करने आईं। वन में एक गाय थी, वह बहुत दुखी थी क्योंकि उसके कोई बच्चा नहीं था। इंद्राणियों ने जब वह गाय देखी तो कहा, चलो बछ बारस की पूजा करते हैं। जब इंद्राणियां सिर की तरफ से गाय की पूजा करती तो वह उन्हें सींग मारती और पीछे से पूजा करती तो वह पूंछ मारती। तब इंद्राणियों ने कहा, एक तो हम तुम्हारी पूजा कर रहे हैं और तुम हमें ही मार रही हो, ऐसा क्यों कर रही हो? तब गाय ने कहा कि तुम अकेले मेरी पूजा कर रही हो, मेरे साथ बछड़े की भी तो पूजा करो। तब इंद्राणियों ने मिट्टी से बछड़ा बनाया और उस पर संजीवनी के छींटे मारे तो बछड़ा जीवित हो गया और बछड़ा गाय का दूध पीने लगा। गाय बच्चे को पाकर बहुत खुश हुई। फिर इंद्राणियां गाय और बछड़े की पूजा करके वहां से चली गईं। फिर गाय अपने बच्चे को साथ लेकर अपने घर गई। जब उसकी मालकिन ने गाय के साथ बछड़े को देखा तो उसे बहुत गुस्सा आया। उसने कहा, मेरे तो कोई बच्चा नहीं है और तुम बच्चा लेकर आ गई, जाओ यहाँ से। तब गाय ने कहा, आप चिंता मत करो, मैं अगली बछबारस को आपके लिए बच्चा ले आऊंगी। धीरे धीरे समय बीतता है और फिर से बछबारस आ जाती है। तो गाय उसी वन में जाती है। वहां इंद्राणियां भी पूजा करने आती हैं। इंद्राणियां गाय की पूजा करने लगती हैं तो गाय फिर से उन्हें पूजा नहीं करने देती और मारने लगती है। तो इंद्राणियां कहती हैं कि अब क्या हुआ, तुम हमें पूजा क्यों नहीं करने दे रही? तब गाय ने कहा, पिछली बछबारस को आपने मुझे बच्चा दिया, अब मेरी मालकिन को भी बच्चा दो, नहीं तो वो मुझे घर में नहीं रखेगी, मुझे घर से निकाल देगी। तब इंद्राणियों ने दर्भ से बच्चा बनाया तथा दर्भ से पालना बनाया और संजीवनी को बच्चे पर छिड़क दिया तो बच्चा जीवित हो गया। इंद्राणियों ने बच्चे को पालने में लिटाया और पालने को गाय के सींगों में बांध दिया। फिर इंद्राणी पूजा करके वहां से चली गईं और गाय पालना लेकर घर गई तो सबने देखा कि गाय बच्चे को लेकर आ रही है। सबने गाय की मालकिन से कहा, देखो तुम्हारी गाय तुम्हारे लिए बच्चा लेकर आई है। मालकिन बच्चे को पाकर बहुत खुश हुई। अब गाय और गाय की मालकिन अपने अपने बच्चों के साथ खुशी खुशी रहने लगी और अब मालकिन और गांव के सभी लोग हर साल बछ बारस का व्रत करने लगे। जय हो बछ बारस माता की। तो हे बछ बारस माता, जैसे आपने इस गाय और मालकिन पर अपनी कृपा की, वैसे ही सब पर अपनी कृपा सदा बनाए रखना। दूसरी कहानी। बहुत समय पहले की बात है। एक गांव में एक साहूकार अपने सात बेटे और पोतों के साथ रहता था। उस साहूकार ने गांव में एक तालाब बनवाया था, लेकिन कई सालों तक वो तालाब नहीं भरा था। तालाब नहीं भरने का कारण पूछने के लिए उसने पंडितों को बुलवाया। पंडित ने कहा कि इसमें पानी तभी भरेगा जब तुम या तो अपने बड़े बेटे या अपने बड़े पोते की बलि दोगे। तब साहूकार ने अपने बड़ी बहू को तो पीहर भेज दिया और पीछे से अपने बड़े पोते की बलि दे दी। इतने में गरजते बरसते बादल आए और तालाब पूरा भर गया। इसके बाद बछ बारस का त्योहार आया और सभी ने कहा कि अपना तालाब पूरा भर गया है, इसकी पूजा करने चलो। साहूकार अपने परिवार के साथ तालाब की पूजा करने गया और साहूकार जाते समय दासी से कहकर गया था कि गेहूला को पका लेना। गेहूला से तात्पर्य गेहूं के धान से था। दासी समझ नहीं पाई। दरअसल गेहूला गाय के बछड़े का भी नाम था। उसने गेहूला को ही पका लिया। बड़े बेटे की पत्नी भी पीहर से तालाब पूजने आ गई थी। तालाब पूजने के बाद वह अपने बच्चों से प्यार करने लगी। तभी उसने बड़े बेटे के बारे में पूछा। तभी तालाब में से मिट्टी में लिपटा हुआ उसका बड़ा बेटा निकला और बोला, माँ मुझे भी तो प्यार करो। तब सास बहू एक दूसरे को देखने लगी। सास ने बहू को बलि देने वाली सारी बात बता दी। फिर सास ने कहा कि बछ बारस माता ने हमारी लाज रख ली और हमारा बच्चा वापस दे दिया। तालाब की पूजा करने के बाद जब वह वापस घर लौटे तो उन्होंने देखा बछड़ा नहीं था। साहूकार ने दासी से पूछा, बछड़ा कहाँ है? तो दासी ने कहा, आपने ही तो उसे पकाने को कहा था। साहूकार ने कहा, एक पाप तो अभी उतरा ही है, तुमने दूसरा पाप भी कर दिया। साहूकार ने पका हुआ बछड़ा मिट्टी में दबा दिया। शाम को जब गाय वापस लौटी तो वह अपने बछड़े को ढूंढने लगी और फिर मिट्टी खोदने लगी। तभी मिट्टी में से बछड़ा निकल गया। साहूकार को पता चला तो वह भी बछड़े को देखने गया। उसने देखा कि बछड़ा गाय का दूध पीने में व्यस्त था। तब साहूकार ने पूरे गांव में यह बात फैला दी कि हर बेटे की मां को बछ बारस का व्रत करना चाहिए। तो हे बछ बारस माता, जैसा साहूकार की बहू को दिया वैसा हमें भी देना। कहानी कहने और सुनने वालों की सभी मनोकामना पूर्ण करना। जय हो बछ बारस माता की। आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइए। साथ ही मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। धन्यवाद दोस्तों।